स्टूडेंट्स, हमने आ की मात्रा की थी तो हम आ की मात्रा की सहायता से ही आज क्या करेंगे? शरीर के अंग, ठीक है? तो सबसे पहले हम डेट डालते हैं बारह मई दो हज़ार बीस, ओके? और विषय हमारा हिंदी है, कक्षा हमारी UKG है। आज हम क्या करने जा रहे हैं? शरीर के अंग। तो हम शुरू करते हैं। देखो, जो भी हमने पहले किया उसी से, उसी की सहायता से हम शरीर के अंग करेंगे। देखो, हमने तीन वर्ण वाले किए थे ना, तो हम लिखते हैं सबसे पहले कमर, क म र, कमर। ओके, अब हम आ की मात्रा कर लेंगे। देखो, कान, क, और मैंने आपको आ की मात्रा बताई थी। आ की मात्रा कैसी होती है? सीधा डंडा। ओके, अब ये क्या बन गया? क आ का न, कान। ओके, नेक्स्ट हम लिखते हैं न। न के साथ मैंने आ की मात्रा लगाई, आपका मुंह खुलता है, मैंने आपको बताया था ना कि न के साथ हमारी, हमारा मुंह खुलता है। अब ये न आ क्या बना? ना क, नाक। ठीक है, आगे देखो ब, ब के साथ मैंने आ की मात्रा लगाई, ब आ बा ल, बाल। ओके, आगे देखो ग, ग के साथ मैंने आ की मात्रा लगाई, क्या बना? ग आ गा, मुंह खुलता है ना, आ की आवाज़ आती है, गा ल, गाल। ठीक है, एक और लिखते हैं हम ग ल आ। अब देखो ग के साथ आ की मात्रा नहीं है, ये ग है, और ल के साथ आ की मात्रा है ला, ग ला, गला। ये हमने आ की मात्रा से शरीर के अंग सीखे। ठीक है, आपको भी बोल बोल के और आ की मात्रा याद करनी है, कैसे आ की मात्रा की आवाज़ आती है और वो कैसे लिखी जाती है। ठीक है, तो आपने आज ये शरीर के अंग करने हैं। Okay, thank you.